आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चिकन समोसे की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है इसे बनाना और बहुत ही मज़े का बनता है। एक बार आप खाएंगे तो इसे खाते रह जाएंगे, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन ले लेंगे, उसमें ऐड कर देंगे हम एक चम्मच ऑयल। मैंने सरसों का ऑयल ऐड किया है, बिल्कुल ज़रा सा ही ऑयल यूज़ करेंगे। और फिर उसके बाद इसमें आधा चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे और ज़ीरा जब थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे हम ये प्याज। मैंने एक प्याज ली है मीडियम साइज़ की और इन्हें बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। तो बस प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जब प्याज हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगी तो इसमें ऐड कर देंगे हम हरी मिर्ची। मैंने दो से तीन हरी मिर्च ली है, मैंने ये तीखी हरी मिर्च ली है, तो इन्हें काट कर इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको भी थोड़ा सा पका लेंगे। चलिए तो अब इसमें ऐड कर देते हैं हम टमाटर। एक टमाटर ले लिया है और इसे बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। बिल्कुल बारीक ही काटेंगे वरना जो टमाटर का छिलका है वो मुंह में आता है तो अच्छा नहीं लगता। तो बस अच्छे से टमाटर को ऐड करने के बाद हम इन्हें पका लेंगे, टमाटर भी, ताकि हमारे अच्छे से गल जाए और हमारी प्याज भी थोड़ी गल जाए। बस अब इसमें ऐड कर देते हैं कुछ मसाले। एक चम्मच नमक लिया है मैंने, एक चम्मच लाल मिर्च और एक तिहाई हल्दी ली है, एक थोड़ा थोड़ा सा गर्म मसाला इसमें ऐड कर दिया है। बिल्कुल हल्के मसालों का यूज़ करेंगे, ज़्यादा तेज़ मसाले हमें इसमें नहीं चाहिए। तो बस इन्हें थोड़ा सा पका लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट आधा चम्मच और इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे ताकि जो लहसुन अदरक का कच्चापन है वो निकल जाए और अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो बस देखिए ये मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें ऐड कर देते हैं हम चिकन। ये मैंने ढाई सौ ग्राम चिकन लिया है, मैंने बोनलेस चिकन लिया है और चिकन को मैंने थोड़ा ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है ताकि इसका थोड़ा सा पेस्ट सा बन जाए। आप चाहें तो आप कीमा भी ले सकते हैं चिकन का। तो देखिए इस तरीके से कलर चेंज हो चुका है इसका। अब इसमें ऐड कर देते हैं हम कसूरी मेथी एक चम्मच। कसूरी मेथी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत ही मज़े की बनती है। जो भी रेसिपी हम बनाते हैं तो ज़रूर ऐड करिएगा। अब लो फ्लेम कर कर हम इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन तीन से चार मिनट तक, ताकि हमारा चिकन बिल्कुल अच्छे से गल जाए। वैसे हमारा कीमा है तो ये बहुत जल्दी गल जाएगा, टाइम नहीं लगेगा इसे गलने में। तो देखिए ये बनकर रेडी हो चुका है। तो बस अब हम गैस बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा होगा जब हम इसकी स्टफिंग भरेंगे। तो बस देखिए ये रेडी है। अब ये मैंने शीट ले ली है और मैं इसके स्क्वायर शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो आप कोई सी भी शेप इसमें दे सकते हैं। तो देखिए एक शीट रख देंगे, उसके ऊपर दूसरी शीट रख देंगे और जो बीच का पोर्शन है उसमें हम इस चिकन के स्टफिंग को ऐड करेंगे। और देखिए इस तरीके से ऐड करने के बाद अब इसमें हम मैदे का जो घोल बनाकर रेडी किया था मैंने वो ऐड कर देंगे। बस एक चम्मच मैदे मैदा डालकर उसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम उसका एक थिक सा बैटर बनाकर रेडी कर लेंगे और फिर इसे चारों तरफ लगा देंगे अच्छे से। इस तरीके से पहले एक तरफ से फोल्ड करेंगे, फिर दूसरे साइड से फोल्ड करेंगे और इसी तरीके से हमें चारों तरफ से फोल्ड कर लेना है। तो इस तरीके से देखिए हम ये रेडी कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा जो शीट है हमारी उसे हम कटिंग कर देंगे और ये हमारे चिकन समोसे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें सारे बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो ये हमारे रेडी हैं। तो दूसरी तरफ मैंने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल को हम मीडियम फ्लेम पर रखेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें हम फ्राई करेंगे। और जब एक तरफ से अच्छा सा कलर आ जाएगा, जब हमें साइड चेंज करनी है। अगर हम हाई फ्लेम पर पका लेंगे तो हमारी जो समोसा हैं वो पक तो जाएंगे लेकिन ये क्रंची नहीं बनेंगे। तो हमें मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें पकाना है। जब अच्छा सा कलर आ जाएगा तो हम इन्हें निकाल लेंगे और बहुत ज़्यादा क्रंची समोसे बनकर हमारे तैयार होंगे। तो देखिए ये रेडी हो चुके हैं। आप चाहे तो आप इन्हें स्टोर भी करके रख सकते हैं। समोसे बनाकर आप इसे फ्रीज़र भी कर सकते हैं और जब आपको बनाने हो आप इन्हें निकाल कर फ्राई कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो देखिए ये बनकर रेडी है। बहुत ही सिंपल रेसिपी और बहुत ही मज़े के बने हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए। Thank you.